हेलो स्टूडेंट्स, आज हम विलयनों के अणुसंख्यक गुणधर्म से रिलेटेड एक और टॉपिक परासरण दाब, जिसको इंग्लिश में Osmotic Pressure कहते हैं, इसका अध्ययन करेंगे। परासरण दाब को समझने से पहले हमें विसरण तथा परासरण किसे कहते हैं इसका ज्ञान होना आवश्यक है। तो सर्वप्रथम विसरण दैनिक जीवन में भी आपने देखा है कि जैसे गैसों का विसरण होता है कि आप कोई अगरबत्ती जला दें तो अगरबत्ती आप मंदिर में जलाते हैं तो उसकी जो सुगंध होती है वो अन्य कमरों तक भी फैल जाती है, तो वो विसरण कहलाता है। तो इसकी जो परिभाषा है, अणु अथवा आयनों की अधिक सांद्रता के क्षेत्र से कम सांद्रता के क्षेत्र की ओर होने वाली गति विसरण या डिफ्यूज़न कहलाती है, जिसको इंग्लिश में डिफ्यूज़न कहते हैं। ठीक हो गया। इसमें क्या होता है कि जो अणु तथा आयनों की गति होती है वो अधिक सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होती है। जैसे आपने अगरबत्ती जलाई एक कमरे में तो वहाँ अगर सांद्रता अधिक हो गई तो धीरे धीरे क्या होगी, अन्य कमरों में उसकी सुगंध फैल जाती है, तो इसे हम विसरण कहते हैं। अब जो परासरण है, जिसको इंग्लिश में ऑस्मोसिस कहते हैं, ये विसरण का क्या होता है, विपरीत होता है, उल्टा होता है। उसमें अधिक सांद्रता से निम्न निम्न सांद्रता की ओर अणु की गति होती है, इसमें निम्न सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर अणुओं की गति होती है। तो परिभाषा क्या है, विलायक के अणुओं का अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर शुद्ध विलायक से विलयन की ओर या तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर स्वतः प्रवाह परासरण कहलाता है। तो विलायक के अणुओं का इसमें क्या है कि अर्धपारगम्य झिल्ली का होना भी आवश्यक होता है। तो अर्धपारगम्य झिल्ली से क्या सिर्फ विलायक के जो अणु हैं वो विलयन की ओर जाते हैं या तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर स्वतः प्रवाह क्या कहलाता है, परासरण कहलाता है। जैसे आपने एग्जाम्पल देख रहे हैं कि आप मटर का मटर है या आपका बादाम है, आप उसको पानी में रखें तो थोड़ी देर बाद क्या हो जाता है, फूल जाता है। तो वो किसके कारण फूला, परासरण के कारण। तो उदाहरण है मटर, बादाम अथवा किशमिश को पानी में डालने पर वह कुछ समय बाद परासरण के कारण फूलने लगते हैं। तो ये आपके दैनिक जीवन में एग्जाम्पल है। किशमिश का दाना आपने पानी में डाला तो वो फूल जाता है परासरण के कारण, क्योंकि उसमें क्या होता है, विलायक की जो पानी के अणु है वो किशमिश के अंदर चले जाते हैं, तो उसको हम परासरण कहते हैं। अब हमने इसमें एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, ये फिगर से हम इसको समझाएंगे। हमने एक एग ले रखा है, अंडा। आपने अंडे को देखा होगा कि बिना, आपको क्या करना है कि जो अंडे का बाहरी कवर होता है, जो शेल होता है जो आपका, उसको निकाल देना है, जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है वो निकल जाएगा। उसके अंदर एक मेम्ब्रेन होती है, आपने देखा होगा जब आप कभी बॉयल अंडे को छिलते होंगे, तो वो ऐसे ही रखना है। तो उसको निकालने के बाद हमने दो अंडे लिए हैं, एक को हमने वाटर में रखा हुआ है, जल में रखा हुआ है, और एक को हमने नमक के पानी में रखा हुआ है। तो दोनों में परासरण क्रिया हो रही है, परंतु जो जल में रखा हुआ है वो फूल जाता है, वो मोटा हो जाता है, और जो आपका नमक में रखा हुआ, नमक के Solution में रखा हुआ है, नमक के विलयन में रखा गया है, वो क्या हो जाता है, वो सिकुड़ जाता है। कारण क्या है कि दोनों परासरण क्रिया हो रही है, परंतु इसमें क्या होता है, इसमें जो जल है वो अंडे के अंदर प्रवेश कर जाता है, जिससे कि अंडा क्या होता है, फूल जाता है। और जबकि इसमें क्या होता है, जब हम नमक के विलयन में अंडे को रखते हैं तो क्या होता है कि अंडे से जो जल होता है वो बाहर आ जाता है, सॉल्ट Solution में आता है, इसलिए जो एग है वो श्रिंक हो जाता है, तो सिकुड़ जाता है। तो इसमें लिखा हुआ है egg shrink in salt solution, और जबकि egg swell in water, well swell मतलब फूलना, फूल जाता है इसमें, तो ये वाटर में, तो ये इसे हम परासरण कहते हैं। तो आपने ये परासरण और विसरण को समझा। इसके बाद हम अपने मेन टॉपिक में आते हैं जिसे कहते हैं परासरण दाब, क्योंकि आपने विसरण और परासरण को समझा। अब हम आते हैं परासरण दाब में, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं Osmotic Pressure. तो इसकी परिभाषा है वह न्यूनतम दाब जो अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलायक के विलयन में होने वाले परासरण को रोकने के लिए विलयन पर लगाना पड़ता है, परासरण दाब कहलाता है। इसमें क्या होता है कि अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलायक की जो अणु है विलयन की ओर जाने लग जाते हैं, तो हमें उसको रोकने के लिए, परासरण को रोकने के लिए जो दाब लगाना पड़ता है उसे हम परासरण दाब कहते हैं। इसे हम पाई से प्रदर्शित करते हैं, क्योंकि वैसे हम परासरण दाब को पी से भी डिनोट कर सकते हैं, परंतु पाई से करते हैं जिससे कि विभेद हो जाए आपका वाष्प दाब में और परासरण दाब में, इसलिए हम इसको पाई से डिनोट करते हैं। तो परासरण दाब पाई बराबर होता है सी आर टी। क्या होता है? सी आर टी, जहां सी क्या है, विलयन की मोल प्रति लीटर में सांद्रता, आर है विलयन स्थिरांक जो गैस स्थिरांक के बराबर होता है, और टी है परम ताप, परम ताप आपका पता है केल्विन में होता है। तो ये हमारा परासरण दाब हो गया। तो ये परासरण दाब की परिभाषा है पाई बराबर सी आर टी। तो वह न्यूनतम दाब जो अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलायक के विलयन में होने वाले परासरण को रोकने के लिए विलयन पर लगाना पड़ता है। या सिंपल आप कह सकते हैं कि जो परासरण को परासरण को रोकने के लिए जो दाब लगाया जाता है उसे हम परासरण दाब कहते हैं। ठीक हो गया। उसके बाद अगला जो इसमें टॉपिक आता है वो है समपरासरी विलयन, जिसको हम कहते हैं आइसोटोनिक Solution. तो समान ताप पर जिन विलयनों के परासरण समान होते हैं समपरासरी विलयन कहलाते हैं। समपरासरी विलयनों में विलयनों की मोलर सांद्रताएं क्या होती हैं, समान होती हैं। तो समपरासरी विलयन एक नंबर का कहीं पूछा जाता है आइसोटोनिक Solution किसे कहते हैं, what is isotonic solution. तो समान ताप पर जिन विलयनों के परासरण ताप क्या होते हैं, समान होते हैं, समपरासरी विलयन कहलाते हैं। तो समपरासरी विलयनों में विलयनों की मोलर सांद्रताएं क्या होती हैं, समान होती हैं। उसके बाद इसमें अगला आता है आपका अतिपरासरी एवं अल्प अल्प परासरी विलयन, हाइपरटोनिक एंड हाइपोटोनिक Solution. ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी एक नंबर पूछा जाता है। तो समान ताप पर दो विलयनों में जिस विलयन का परासरण दाब अधिक होता है उसे अतिपरासरी विलयन कहते हैं, और जिस विलयन का परासरण दाब कम होता है उसे अल्प परासरी विलयन कहते हैं। तो ये अतिपरासरी और अल्पपरासरी नाम से जैसे पता चल रहा है कि दो हमने समान ताप पर दो विलयन रखे हुए हैं, जिस विलयन का परासरण दाब अधिक होगा उसे अतिपरासरी विलयन कहेंगे और जिस विलयन का परासरण दाब कम होगा उसे अल्पपरासरी विलयन कहेंगे, हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। ठीक हो गया। तो ये आपने परासरण दाब, समपरासरी और अतिपरासरी और अल्पपरासरी विलयन का, का अध्ययन किया। इसके बाद हम परासरण दाब से मोलर द्रव्यमान की गणना करेंगे। तो आपको पता है परासरण दाब, परासरण दाब पाई बराबर अभी हमने निकाला, पाई बराबर हमें पता था, पाई बराबर क्या होता है, सी आर टी। ठीक हो गया, जहां सी क्या है, मोलर सांद्रता। ये समीकरण एक हो गई। अब सी की सी, सी है मोलरता, तो मोलरता का सूत्र क्या होता है, विलेय के मोलों की संख्या अपॉन विलयन का आयतन लीटर में, तो एन अपॉन वी होता है। तो ये समीकरण क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी। तो समीकरण दो से, समीकरण दो से सी का मान, सी मोलरता का मान, सी का मान समीकरण एक में रखने पर, सी का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, तो ये हमने रख दिया। ठीक हो गया। तो हमारे पास हमारे पास समीकरण क्या बन जाएगी, पाई बराबर N upon V R T. C की जगह हमने एन अपॉन वी रख दिया। अब एन जो है वो क्या है, मोलों की, ये समीकरण क्या हो जाएगी तीन, एन जो है मोलों की संख्या है। अब मोलों की संख्या का सूत्र आपको पता होता है, दिया गया द्रव्यमान मोलर द्रव्यमान होता है, विलेय का दिया गया द्रव्यमान डब्ल्यू अपॉन एम, विलेय का दिया गया द्रव्यमान मोलर द्रव्यमान, ये हो गया। तो एन का मान क्या कर दिया, ये समीकरण चार हो गया, क्योंकि एन बराबर हम जानते हैं, क्योंकि एन बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन एम। ठीक हो गया। तो एन का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण चार से, समीकरण चार से एन का मान, एन का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर, ठीक हो गया, ये हम रख देंगे। तो हमारे पास समीकरण क्या बन जाएगी अब, पाई बराबर W upon M into V into R T into R into T, R into T कर देंगे। ठीक हो गया। तो ये समीकरण बन गई W into R into T capital T और M into upon M upon M into V, V जो है वो लीटर में है। ठीक हो गया। तो यहाँ से अगर हम विलेय का मूल द्रव्यमान बाहर निकालें तो एम बराबर हमारे पास सूत्र क्या बन जाएगा, विलेय के मूल द्रव्यमान अगर हम बाहर निकालें तो एम बराबर हो जाएगा आपका एम बराबर हो जाएगा W into R into T upon हो जाएगा आपका पाई इंटू वी. ठीक हो गया, तो ये समीकरण बन गई, जहाँ एम बराबर हो गया आपका, एम बराबर क्या है, विलेय का मोलर द्रव्यमान, डब्ल्यू है विलेय का द्रव्यमान, आर है आपका, आर क्या हो गया, आर हो गया आपका विलयन स्थिरांक, टी हो गया परम ताप, पाई हो गया परासरण दाब और वी हो गया आयतन लीटर में। ठीक हो गया, तो ये आप इस प्रकार से आपने इसको परासरण दाब से हमने मोलर द्रव्यमान की गणना की। इसके बाद हम परासरण दाब से संबंधित आंकिक प्रश्न का अध्ययन करेंगे, जो कि NCERT की किताब में भी दिया हुआ है और इम्पोर्टेंट भी है। तो प्रश्न है, एक लाख पिचासी हजार मोलर द्रव्यमान वाले एक बहुलक के एक ग्राम को सैंतीस डिग्री सेल्सियस पर 450 एम एल जल में घोलने से उत्पन्न विलयन के परासरण दाब का पास्कल में परिकलन कीजिए। तो हमें पास्कल में परासरण दाब निकालना है। तो सर्वप्रथम हमें जो दिया है हम वो लिखेंगे। तो दिया है, दिया है हमें दे रखा है जो विलेय है, बहुलक, बहुलक ही इसमें विलेय है, तो विलेय का, विलेय का मोलर द्रव्यमान, विलेय का मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान को हम दिखाते हैं आपका स्मॉल एम से। तो स्मॉल एम हमको दे रखा जो बहुलक है वही विलेय है, तो उसका दे रखा एक लाख पिचासी हजार, एक लाख पिचासी हजार हमें ये दिया, मोलर द्रव्यमान दिया है। ठीक हो गया। और फिर उसके बाद हमें दे रखा है विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान, तो ये दिया गया द्रव्यमान है, तो ये स्मॉल डब्ल्यू हो जाएगा, स्मॉल डब्ल्यू बराबर हो जाएगा आपका वन पॉइंट जीरो ग्राम, और ये इसका हमको ग्राम दे रखा मोलर द्रव्यमान। ठीक हो गया। उसके बाद हमें दे रखा है आयतन दिया हुआ है, आयतन, आयतन को हम वी से दिखाते हैं, आयतन वी हो गया आपका, तो वी दे रखा है आपको चार सौ पचास एम एल, चार सौ पचास एम एल दिया है। अब और हमें इसका टी बराबर हमें दे रखा है ताप, ताप को हम टी से परम ताप से दिखाते हैं, टी, टी बराबर हो जाएगा, क्योंकि सैंतीस डिग्री से है तो दो सौ तिहत्तर इसमें जोड़ देंगे, तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस प्लस दो सौ तिहत्तर इसमें हमने जोड़ दिया है, तिहत्तर डिग्री सेल्सियस जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ दस, तीन सौ दस केल्विन। ठीक हो गया, ताप परम ताप निकाल लिया। उसके बाद हमें गैस स्थिरांक आर बराबर पास्कल में होता है eight point three one four into ten to the power three, eight point three one four into ten to the power three पास्कल लीटर मोल इनवर्स, ये इसका मान होता है, आर का मान, ये हमें ज्ञात रह, रहना चाहिए। उसके बाद हमें इसमें परासरण दाब निकालना है, तो परासरण दाब, परासरण दाब पाई बराबर हमें निकालना है, तो इसमें क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। ठीक हो गया। तो सूत्र से, उसके बाद हम सूत्र से करेंगे, सूत्र से, सूत्र से हमारे पास क्या था, पाई बराबर था, अभी हमने निकाला था, पाई बराबर निकाला था W upon M into V into R into T, ये एम आपका लीटर में है, तो लीटर में हमें दे रखा है एम एल में, तो हम इंटू क्या कर देंगे, एक हज़ार कर देंगे, क्योंकि हमने यहाँ इसको, ये हमें जो आयतन दे रखा है वो एम एल में दे रखा है, तो इसलिए हम इसको एक हज़ार कर देंगे। अगर लीटर में दिया होता तो एक हज़ार करने की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, तो उसके बाद पाई बराबर डब्ल्यू हो गया आपका दे रखा है वन पॉइंट ज़ीरो, आर का मान हो गया eight point three one four into ten to the power three into एक हज़ार, एक हज़ार ही हो गया। एम का मान दे रखा है एक लाख पिचासी हज़ार, ठीक हो गया, इंटू we आपको दिया है चार सौ पचास। ठीक, उसके बाद आप ये जीरो से ये तीन जीरो कट गए, उसके बाद आपका आ गया इसमें ये आया आपका पाई बराबर eight three one four upon सौ पिचासी गुणा, अच्छा इसमें टी का मान भी तो रखना है, टी का मान हो जाएगा दो सौ तिहत्तर, नहीं तीन सौ दस, तीन सौ दस, तो ये एट पॉइंट थ्री वन गुणा तीन सौ दस, टी का मान भी तो रखना है, टी का मान हमने रखा नहीं था तो तीन सौ दस हो गया। ठीक है, उसके बाद एक सौ पिचासी गुणा चार सौ पचास ये हो जाएगा। अब इसको आप पाँच से काट दीजिए, तो इसको अगर पाँच से काटेंगे तो पाँच छः क्या तीस और पाँच दूनी दस, इसको पाँच से काटेंगे पाँच नौ पैंतालीस, तो ये आ गया आपका चार सौ, चार सौ पैंतालीस, पाँच नौ पैंतालीस, तो नब्बे आ गया। ठीक हो गया। उसके बाद इसको दो से काट दीजिए, तो ये आ गया इकतीस और ये आ गया आपका पैंतालीस। ठीक हो गया। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आ जाएगा आपका पाई बराबर हमारे पास क्या उतरा, eight three one four into thirty one upon आ गया one eighty five into forty five. अब जब हम आठ हज़ार तीन सौ चौदह गुणा इकतीस को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आता है दो लाख सत्तावन हज़ार, दो लाख सत्तावन हज़ार सात सौ चौंतीस और जब एक सौ पिचासी को गुणा पैंतालीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आता है आठ हज़ार आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस। इसको जब इससे काटते हैं तो ये लगभग आता है आपका thirty point nine six pascal P A. तो ये हमने का आंसर निकाला, ये आंसर आ गया। तो आज हमने परासरण दाब तथा परासरण दाब से विलेय के द्रव्यमान की गणना तथा परासरण दाब से संबंधित आंकिक प्रश्न का अध्ययन किया। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा और आप इसका दोबारा से इसको समझने की कोशिश करेंगे और इससे संबंधित अन्य प्रश्नों को भी हल करेंगे। Thank you.